नमस्कार दोस्तों, रामकेला दोस्तों, pratapgarh blogs में आप सबका स्वागत है। आज दोस्तों हम बात करूंगा, आप ये जो देख पा रहे हैं dog के पपीज़ यानी बच्चे हैं, ये ठंड में ठिठुर रहे थे। ये एक जगह पर बच्चा कर दिया था तो वहाँ क्या है, इतनी ठंड पड़ रही है, कोहरा पड़ रहा था कि वहाँ ये सब, अ, तीनों जो है, दो बच्चे और उसकी माँ ठिठुर रही थी। फिर हमसे देखा नहीं गया और हमें वहाँ जाना पड़ा। जा कर के हम इन सबको वहाँ से लेकर आया, अपने छप्पर में इनको सहारा दे दिया है ताकि इन लोगों को ठंड न लगे, ठंड से बच जाएं। अभी तक इनकी आंखें भी नहीं खुली है पूरी तरह से। ये लगभग सात से आठ दिन के बच्चे हैं जो अभी सही तरीके से चल भी नहीं पाते, सिर्फ माँ के दूध के सहारे हैं। और वहाँ पर देखा गया काफ़ी ठंड पड़ रही थी और ठंड के कारण ये चिल्ला रहे थे। आवाज़ सुनने के कारण हमें वहाँ जाना पड़ा। जब वहाँ पर हम गए तो देखा कि ये सब ठंड से ठिठुर रहे थे। फिर हमने धान का पैरा जो आता है उसको रख दिया। रखने के बाद वहाँ बच्चे को रखा और बच्चे को रखना, रखते ही उसकी माँ भी वहाँ बैठ गई। अभी यहाँ पर बहुत ही अच्छे तरीके से इनको व्यवस्था दे दिया गया है कि इन्हें ठंड नहीं लगेगी। तो ये वीडियो बनाने का मकसद हमारा यही है कि अगर आपके भी आसपास इस तरह के कुत्ते या dogs के बच्चे हैं, हैं जन्म दिया है, अगर ठंड लग रही है, किसी गड्ढे में जन्म दे दिया है, तो आप लोगों का ख-, फ़र्ज बनता है, आप लोगों का कर्तव्य बनता है कि आप लोग भी उन्हें जो हैं देखें। अगर ठंड लग रही है तो उन्हें सहारा दीजिए। आपके आसपास जो हैं अगर ऐसी दिक्कत में हैं, समस्या में हैं या ठंड से ज़्यादा चिल्ला रहे हैं या कुछ भी हो रहा है तो आप लोग इनका जो है सहारा ज़रूर बने और इन्हें अपने आसपास जितने भी हैं ध्यान दें। जो छोटे बड़े पप्पीज़ हैं उनको भी थोड़ा आप लोग खाना खिलाएं, रोटी खिलाएं। इससे क्या है कि आप लोगों के आत्मा को भी संतुष्ट मिलेगी और इनके जो ठंड से कितने मर जाते हैं, भूख से मर जाते हैं, ये सब नहीं होना चाहिए। तो दोस्तों वीडियो बनाने का मकसद यही है कि जो भी इसे देख रहे हैं वीडियो को लाइक ज़रूर करें और इस ऐसा ही जो आपके आसपास पड़ोस हैं उन्हें भी दिखाइए, उन्हें भी बताइए, ताकि वो लोग भी इसी तरह से इन बेजुबानों का सहारा बन सकें और इन्हें जो है इनकी भी जो ज़िंदगी है बच जाए। तो दोस्तों हमें उम्मीद है कि आप लोग समझ में आ गया होगा। Thank दोस्तों वीडियो वॉच करने के लिए। वीडियो दोस्तों लाइक ज़रूर करें और आपके मन में कोई सवाल है तो नीचे कमेंट ज़रूर करें।